हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। चलिए बनाते हैं आज tandoori roti, mix veg curry, spicy onion. तो सबसे पहले हमने प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक और मिर्ची को फ्राई कर लिया। फिर इसमें हम वाटरमेलन सीड्स और काजू डाल देंगे, इनको भी अच्छे और ब्लैक पेपर और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तब तक ये सॉफ्ट हो गई और ठंडा होने के लिए रख दिया। फिर हमने पैन लिया, उसमें हम थोड़े से आलू फ्राई करेंगे। उसके बाद मैंने थ्री टाइप्स ऑफ़ कैप्सिकम लिया, उसको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। साथ में पनीर, कॉर्न और मटर का तो सीज़न है तो मटर भी हम ऐड कर देंगे। आपके पास और सब्जियाँ हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। फिर हमने तेल लिया और घी लिया और अच्छे से गर्म हो गया तो हमने इसमें हींग डाला, जीरा, तेज़पत्ता और अपनी जो प्यूरी रेडी की वो डाल दी। फिर अच्छे से भून लिया। इसमें मैंने मैगी मसाला, गरम मसाला, तंदूरी मसाला, रेड चिली पाउडर अच्छे से डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया। आप चाहो तो और भी मसाले ऐड कर सकते हो और आपके पास और वेजिटेबल हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। फिर हमने इसमें अपने सौटे की हुई सब्ज़ियाँ डाल दी और अच्छे से पका लेंगे और फिर स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया, थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह पकने के लिए रख दिए हैं। साथ में ही हम आटा भी रेडी कर लेंगे। उसके लिए मैंने गेहूँ का आटा लिया है, आप चाहो तो मैदा भी ले सकते हो। इसमें नमक, सोडा, दही, चीनी, कलौंजी, कसूरी मेथी और घी तीन चार चम्मच डाल कर अच्छे से हमने इसका आटा रेडी कर लिया। फिर हम एक ये हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। देखो कितनी बढ़िया लग रही है। फिर हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे और क्रीम, इससे इसका फ्लेवर और भी बढ़िया आता है। फिर हम spicy onion रेडी कर लेंगे। उसके लिए मैंने ऑनियन, नमक, मिर्ची, नींबू डाल कर अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर अपनी रोटी को बेल लेंगे और उस पर थोड़ा सा पानी डाल लगा लेंगे जिससे कि वो तवे पे चिपक जाए। फिर उसको एक साइड से पकने देंगे। फिर दूसरी साइड से हम गैस पर धीमी आंच पर उसको पकाएंगे। एकदम क्रिस्पी बनकर रेडी होती है और खाने में भी बहुत यम्मी लगती है। फिर इसमें हमने घी डाल लिया। ये हमारी थाली बनकर रेडी हो गई है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। Bye bye, thank you.